ओम शान्ती, उन्नीस आठ दोहजार चौवीस की मुल्ली है, मुख्य रूप से बाबा ने कहा, उत्थान और पतन, सतो प्रधान और तमो प्रधान, शेवालाय और वैशालाय, यह दो दो बाते स्मृती में रहे, तो तुम स्वादर्शन चक्रधारी बन जाएंगे, तुम बच्चे अभी ग्यान को या थार्थ रीती जानते हो, भक्ति में ग्यान नहीं है, सिर्फ दिल खुश करने की बाते करते रहते हैं, भक्ति मार्ग है ही दिल खुश करने का मार्ग, फिर कहा, इस अंतिम जनम में सर्व प्राप्तियों को सामने रख, पावन बन कर दिखा अब सुनते हैं महाबाक्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मिठे बच्चे ज्यान की धारना करते रहो तो अंत में तुम बाप समान बन जाएंगे बाप की सारी ताकत तुम हजम कर लेंगे प्रेश्न है किन्दों शब्दों की स्मृति से स्वाधर्शन चक्रधारी बन सकते हो उत्तर उत्थान और पतन सतो प्रधान और तमो प्रधान शिवालय और वैशालय यहां दो दो बाते स्मृति में रहे तो तुम स्वाधर्शन चक्रधारी बन जाएंगे तुम बच्चे अभी ज्ञान को यथार्थ रिती जानते हो भक्ती में ज्ञान नहीं है सिर्फ दिल खुश करने की बाते करते रहते हैं भक्ती मार्ग है ही दिल खुश करने का मार्ग ओम श्यान्ति मीठे मीठे रुहानी बच्चों प्रती बाप बैट समझाते हैं अब तुम बच्चों के लिए बाप कहते हैं तुम कितने उच थे उत्थान और पतन का यह खेल है तुम्हारी बुद्धी में अब है के हम कितने उत्तम और पवित्र थे अब कितने नीच बन गए हैं देवी देवताओं के आगे तुम ही जाकर कहते हो आप उंच हो हम नीच है पहले पहले यहाँ पता नहीं था के हम ही उंच ते उंच और नीच बनते हैं अभी बाप तुमको बताते हैं मीठे मीठे बच्चे तुम कितने उंच पवित्र थे फिर कितने अपवित्र बने हो पवित्र को उंच कहा जाता है उसको कहा जाता है वाइसलेस वर्ड वहां तुम्हारा राज्य था जो फिर अब स्थापन कर रहे हैं बाप सिर्फ इशारा देते हैं कि तुम बहुत उत्तम शिवाले सत्यूक के निवासी थे फिर जनम लेते लेते, आधा में तुम विकार में गिरे, तो पतित विशश बने, आधा कल विशश रहे, अब फिर तुमको वाइसलेस सतो प्रधान बनना है, दो अक्षर याद करना है, अभी यह है तमो प्रधान दुनिया, सतो प्रधान दुनिया की निशानी, यह लक्षमी पांच हजार वर्ष की बात है, सतो प्रधान भारत में राज्य था, भारत बहुत उत्तम था, अभी कनिष्ट है, वाइसलेस से विशेश बनने में तुमको 84 जन्म लगे, फल वहाँ भी थोड़ी थोड़ी कला कमती होती जाती है, परन्तु कहेंगे तो संपून निर्विकारी एकदम संपून निर्विकारी श्री कृष्ण को कहेंगे, वह गोरा था, अब सावरा बन गया है, तुम यहां बैठे हो तो बुद्धी में रहना चाहिए, कि हम शिवालय में बिश्व के मालिक थे, दूसरा कोई धरम ही नहीं, सिर्फ हमारा ही राज्य था, फिर दो कला कम ह जरा जरा कला कम होते, त्रेता में दो कला कम हो गई, पीछे विशिश बनते हैं, और गिरते गिरते चीची बन जाते हैं, इसको कहा जाता है विशिश वर्ल्ड, विशे वैतरनी नदी में गोते खाते रहते हैं, वहां खीर सागर में रहते थे, तुम सारे वर्ल्ड की को भी समझ गए हो हम वाइसलेस थे इनके राज में थे पवित्र राजाई थी इसको कहेंगे फुल स्वर्ग फिर त्रेता में सेमी स्वर्ग यहां बुद्धी में तो है ना बाप ही आकर स्रिष्टी के आदी मध्य अंत का राज समझाते हैं मध्य में ही रावन आया है फिर अ आदी में जाने के लिए पवित्र बनना है अपने को आत्मा समझ मामेकम याद करो अपने को देह नहीं समझो तुमने भक्ति मार्ग में वाइदा किया था बाबा आप आएंगे तो हम आपका ही बनेंगे आत्मा बाप से बाते करती है श्री कृष्ण कोई सर्व आत्माव का बाप थोड़ी था आत्माव का बाप तो निराकार शिव बाबा एक ही है उस हद के बाप से हद का वर्सा बेहत के बाप से बेहत का वर्सा भारत को मिलता है इसलिए सत्युक को कहा जाता है शिवाले शिव बाबा ने आकर देवी देवता धरम की स्थापना की यह तो सदय व फिर शिवाले में जाते हैं, कोई मरता है तो कहेंगे स्वर्ग गया, परन्तु ऐसे कभी कोई जाता नहीं, यह सब भक्ती मार के गपोड़े हैं, दिल खुश करने के लिए, सच सच हैविन में तो अभी तुम जाने वाले हो, वहां कोई रोग आदी होते नहीं, तुम सदैव ह और शित रहते हो, तो बाप कितना सहज करके छोटे छोटे बच्चों को जैसे बैट समझाते हैं, भल बाहर में कहां भी रहते तुम पद पा सकते हो, इसमें पवित्रता तो पहले मुख्य है, खान पान शुद्ध हो, देवताओं के आगे कभी सिगरेट बीडी आदी का भो भोग लगाते हो क्या, ग्रंथ के आगे कभी अंडेवा बीडी आदी का भोग रखा है, ग्रंथ को समझते हैं, यह जैसे गूरु गोविन का शरीर है, ग्रंथ को इतना मान देते हैं, यह गूरु की जैसे देह है, ऐसे सिख लोग समझते हैं, परन्तु गुरु नानक ने थ थोड़े ही बैट ग्रंथ लिखा है, नानक में तो अवतार लिया, सिख लोगों की बृध्धी हुई, बाद में वो ग्रंथ आदी लिखे हैं, एक के बाद एक फिर सिख धर्में आते गए हैं, पहले तो ग्रंथ भी इतना छोटा हाथ का लिखा हुआ था, अब गीता के लिए समझते हैं, यह श्री कृष्ण का रूप है, ऐसे मानो जैसे नानक का ग्रंथ, वैसे श्री कृष्ण की गीता गाई हुई है, श्री कृष्ण भगवान वाच ही कहते रहते हैं, इसको कहा जाता है अज्ञान, ज्ञान तो एक परम पिता पर्मात्मा में ही है, गीता से ही सद गती होती है वह ग्यान तो बाप के पास ही है ग्यान से दिन भकती से रात होती है अब बाप कहते हैं आत्मा को पवित्र बनाना है इसके लिए मेहनत करनी पड़े माया के तूफान ऐसे जबर्दस्त आते हैं जो ग्यान एक दम उड़ जाता है किसको बोल भी ना सके पहला काम विकार ही बहुत तंग करता है इसमें ही टाइम लगता है है तो एक सेकेंड में जीवन मुक्ती की बात बच्चा पैदा हुआ और मालिक बना तुमने पहचाना शिब बाबा आया हुआ है और वर्सा के हकदार बने गीता भी शिब बाबा ने ही गाई थी उसने ही कहा है मामे कम याद करो मैं इस साधारन तन में आता हूँ श्रे क्रिश्न साधारन थोड़े ही है वो तो जनम लेते हैं तो जैसे बिजली चमक जाती है बहुत प्रभा पढ़ता है इसलिए श्रे क्रिश्न का अब तक भी गायन करते हैं बाकी आदी सब भक्ति मार्ग के हैं इंगलिश में फिलोसोफि कह देते हैं स्पिरिच्वल नॉलिज तो स्पिरिच्वल फादर ही दे सकते हैं धारन कर रहे हो फिर पिछाडी में बाप मिसल बन जाएंगे सारा मदाद धारना पर है फिर वो ताकत आ जाएगी बाप की याद से याद को जोहर कहा जाता है तलवारों में भी फर्क तो होता है न वही तलवार सो रुपे वाली भी होती है वही तलवार 3-4 हजार की भी होती है बाबा तो अनुभवी है न तलवार का बहुत मान होता है गुरु गोविन सिंग की तलवार का कितना मान है तो तुम बच्चों में भी योग कबल चाहिए तो ज्यान तलवार में जोहर चाहिए जोहर आने से फिर जल्दी समझेंगे ड्रामा अनुसार तुम मेहनत करते रहते हो जितना जितना बाप को याद करेंगे याद से ही पाप कटेंगे पतित पावन बाप ही युक्ति बता रहे हैं फिर कल्प बाद भी ऐसे ही आकर तुमको ग्यान देंगे इनको भी सब त्याग करा के ऐसे ही अपना रत बनाएंगे तुम बच्चों को वहां कितनी कशिश हुई, कैसे सब भागे बाप में कशिश है ना, अभी तुमको भी ऐसा संपून बनना है नंबर वार ही बनेंगे यह राजधानी स्थापन होती है स्रिष्टी चक्र को तो समझ लिया है सत्यूग आदी से कल्यूग अंत तक अभी है संगम यूग बाप को भी जरूर आना पड़े पावन बनाने पावन अर्थात सतो ब्रधान फिर खाद पड़ती गई अब वो खाद निकले कैसे आत्मा सच्ची होती है तो जेवर भी सच्चा अर्थात गोरा शरीर होता है आत्मा जूठी बनती है तो शरीर भी पतित होता है ग्यान के पहले तो यह भी नमन बंदन करते थे लक्ष्मी नारायन का बड़ा चित्र ओल पेंट का गदी पर लगा रहता था उनको ही बहुत प्यार से याद करते थे और कोई की याद नहीं बाहर और तरफ ख्याल जाता था तो अपने को चमाट मारते थे मन भागता क्यों है दर्शन क्यों नहीं मिलता है भागती में था न फिर जब विश्नु का दर्शन हुआ तो भी कोई नारायन थोड़ी ही हो गए पुरुशार्थ तो जरूर करना होता है एम अबजेक्ट तो सामने खड़ी है यह चैतिन्ने में थे जिनका जड़ चेत्र बनाया है बाप आया है पावन बनाने नर से नारायन बनाते है तुम भी उन्हों की राजधानी में थे फिर ऐसा बनने का पुर्शार्थ करते हो तो अच्छी रिती फॉलो करना चाहिए ब्रम्हा को देवता थोड़ी ही कहा जाता है विश्नु देवता ठीक है मनुशों को तो कुछ पता नहीं कहते हैं गुरु ब्रम्हा गुरु विश्नु अब विश्नु गुरु कैसे हुआ सबको गुरु कहते रहते हैं शिप परमात्मा नमा उनको गुरु उनको परमात्मा कह देते हैं सबसे बड़ा तो बाप है न उनसे हम यह सीख रहे हैं औरों को सिखाने लिए, सद्गुरु जो तुम को समझाते हैं, वो तुम औरों को समझाते हो, गुरु को ऐसे नहीं कहेंगे, कि यहाँ बाप है, टीचर है, नहीं तो यहाँ सारी नौलिज तुभारी बुद्धी में होनी चाहिए, हम शिवाले में थे, अभी वैशले में तो अभिनाशी है, हर एक में अपना अपना पार्ट भरा हुआ है, सब एक्टर्स है, उनको अपना पार्ट बजाना ही है, वो कभी मिट नहीं सकता, जो भी सारी दुनिया की आत्माएं हैं, उनको पार्ट बजाना है, जैसे कि नए सिर शूटिंग होती जाती है, परन्तों यह अनादी शूटिंग हुई पड़ी है, यह वर्ल्ड की हिस्ट्री जियोग्रफी रिपीट होती रहती है, यह वंडर्फुल सितारा है, जो ब्रुकुटी के बीट चमकता है, कभी खिसता ही नहीं, यह ग्यान तुम्हारे में आगे नहीं था, वंडर ओफ वर्ल्ड, हैव अभी तो सत्यूग है नहीं, अभी है कल्यूग, तो पुनर जनम भी कल्यूग में ही लेंगे, जाना तो सबको जरूर है, परन्तु पतित आत्माय तो जाना सके, अभी तुम बच्चे पावन बनते हो, योगबल से, पावन दुनिया गौड़ फादर ही स्थापन करते हैं, यहाँ अनादी चला आता है, परन्तु कब से शुरू होता, यह भी किसको पता नहीं है, आधा आधा तो करना सके, क्योंकि लाखो वर्ष कह देते हैं, कल्यूग को भी 40,000 वर्ष कह देते हैं, तो मनुष्य घोर अंधियारे में है न, अग्यान नीन से जागना बड़ा युकति बताते हैं, तुम पावन होंगे, तो पावन दुनिया स्थापन हो ही जाएगी, यह पति दुनिया ही खलास हो जाएगी, अभी कितनी बड़ी दुनिया है, सत्यूग में तो बहुत छोटी दुनिया ही जाएगी, अब माया पर जीत पाकर पावन जरूर बनना है, ब पवित्र बनने की हिम्मत रखते हैं, फिर माया आकर क्या हाल बना देती है? घूसा लगाकर गिरा देती है, की कमाई खत्म कर देती है, फिर बहोत मेनत करनी पड़ती है, कोई तो गिरते हैं फिर मूँ भी नहीं दिखाते हैं फिर इतना उच्पद पाना सके पुरुषाट पुरा होना चाहिए फेल नहीं होना चाहिए इसलिए कोई गंधर्व विभावी करके दिखाते हैं सान्यासी लोग कहते शादी की और पवित्र रहे यह तो इंपॉसिबल है बाप कहते हैं पॉसिबल है क्योंकि प्राप्ति बहुत है यहां अंतिम एक जनम तुम पवित्र वनेंगे तो तुमको स्वर्ग की बादशाही मिलेगी क्या इतनी बड़ी प्राप्ति के लिए तुम एक जनम पवित्र नहीं रह सकते हो कहते हैं बाबा हम जरूर रहेंगे सिख लोग भी पवित्र ताका कंगन डालते हैं यहां कोई धागा आदी बादने की दरकार नहीं यह तो बुद्धी की बात है बाप कहते हैं मामेकम बाता थोड़ी है बाप कहते हैं पहले उनको अच्छी रिती से समझाओ यह सब प्रजा पेता ब्रम्हा की उलाद है शे बाबा से वर्सा मिल रहा है पतित से पावन बनना है अब बाप कहते हैं मामेकम याद करो ऐसा तो कोई कहना सके पहले तो उनकी बुद्धी में बिठा भारत वाइसलेस था अभी विशश है फिर वाइसलेस कैसे बनेगा भगवान वाच मामेकम याद करो बस इतना कहे तो भी अहो भाग्ये परन्तो इतना भी कह नहीं सकेंगे भोल जाएंगे बाबा ने समझाया था उदगाटन तो बाक ने कर दिया है बाकी तुम निमित कर र रहे हो फाउंडेशन लगा दिया है बाकी अब सर्वी स्टेशन का उदगाटन होता है यहा तो गीता की ही बात है गीता में भी है हे बच्चो तुम काम पर जीत पहनू तो ऐसे जगत जीत बनेंगे 21 जन्मों के लिए भल खुद ना बने औरों को तो समझाए ऐसे भी बहत ह औरों को उठा कर खुद गिर पड़ते हैं काम महाशत्रू है एक दम गटर में गिरा देता है जो बच्चे काम पर जीत पाते हैं वही जगत जीत बनते हैं अच्छा मीठे मीठे सी किलधे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग दाना के लिए मुख्य सार पहला इस अंतिम जनम में सर्व प्राप्तियों को सामने रख पावन बन कर दिखाना है माया के बिगनों से हार नहीं खानी है दोसरा एम अबजेक्ट को सामने रख पूरा पुर्शाट करना है जैसे ब्रम्हा बाब पुर्शाट कर नर से नारैन बनते हैं ऐसे फॉलो कर गर्दी नशीन बनना है आत्मा को सतो प्रधान बनाने की महनत करनी है वर्दान है अधिकारी बन समस्याओं को खेल खेल में पार करने वाले हीरो पाटधारी भव विस्तार है चाहे कैसी भी परिस्तितिया हो समस्याइं हो लेकिन समस्याओं के अधि नहीं अधिकारी बन समस्याओं को ऐसे पार कर लो जैसे खेल खेल में पार कर रहे हैं चाहे बाहर से रोने का भी पार्ट हो लेकिन अंदर हो कि यह सब खेल है जिसको कहते हैं ड्रामा और ड्रामा के हम हीरो पार्ट धारी है हीरो पार्ट धारी अर्थात एक्यूरेट पार्ट बजाने वाले इसलिए कड़ी समस्या को भी खेल समझ हलका बना दो कोई भी बोज ना हो स्लोगन है सदा ज्यान के सिम्रन में रहो तो सदा हर्शित रहेंगे माया की आकर्शन से बच जाएंगे अच्छा ओम श्यान्ति झाली एक्यू झाली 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 ना हो । झाल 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 झाल